नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूँगी कि घर में वो कौन-कौन से कार्य हैं जो स्त्रियों के द्वारा ज़रूर होना चाहिए और ये पांच कार्य जीवन में आपको हर तरफ से खुशहाली दिलाने में मदद करते हैं। हर तरफ से क्या अर्थ हुआ कि आपके पति के साथ रिश्ते अच्छे होंगे, आपके बच्चे आज्ञाकारी होंगे, आपका कहना मानेंगे, घर में धन और वैभव होगा। इन सब के लिए पांच काम जो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ, एक शब्द में यानी मोटे शब्दों में कहूँ तो ये निचोड़ है जीवन का, जो कि हर महिला को करना चाहिए। वीडियो शुरू करने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं कि बहुत सारे लोग इस बात से शायद नाराज़ हो सकते हैं कि मैं क्यों महिला को ही जिम्मेदारी देती हूँ कि घर में ये काम उन्हें करना चाहिए। अब एक चीज़ बता दूं कि जिम्मेदारी मैं नहीं देती हूँ, इसके लिए हमारा शास्त्र हमें ही जिम्मेदार समझता है। तो इसमें मैं, आप या अन्य कोई क्या कर सकता है। जो जिम्मेदारी हमें है वो हम मानते हैं। हाँ, ये हो सकता है कि परिवार वाले हमें उस तरीके का सम्मान नहीं देते हैं जिससे हम ये जिम्मेदारी लेने से डरते हैं, या फिर जिस जिम्मेदारी को हम खुद निर्वाह नहीं करना चाहते हैं, तो वो चीज़ें अलग हैं। और चलिए देख लेते हैं कि वीडियो क्या है और किस प्रकार से आपको कौन-कौन से पांच काम करना है। एक बार फिर बता दूं आपको कि ये पांच बातें नहीं बल्कि जीवन का ये निचोड़ है जो हर किसी को करना ही करना चाहिए। और दोस्तों, यदि इस यानी कि जो दिनचर्या मैं बताने जा रही हूँ उसमें जो गलतियाँ होती हैं उसका सीधा असर हमारे भाग्य पे होता है, क्योंकि कुछ ग्रहों के द्वारा हमारा जो मन मस्तिष्क होता है वो विचलित रहता है और हम इस प्रकार की गलतियाँ करने लगते हैं। पहला काम है जो कि हर महिला को ध्यान देना ही देना चाहिए, क्योंकि देखिए शास्त्र भी कहता है कि महिलाएं जो है माँ लक्ष्मी का स्वरूप है। घर में जब कोई चीज़ आपकी अच्छी होती है तो उसका श्रेय भी आपको ही दिया जाता है, हमको ही दिया जाता है कि उस घर की महिला ने इतने सुसज्जित ढंग से परिवार को बांध करके रखा है, या घर में जब भी आपके घर में तरक्की हो, कुछ भी हो, तो उसकी जिम्मेदारी भी आपके ऊपर होती है। और शास्त्र की माने तो शास्त्र भी कहता है कि महिलाएं साक्षात माँ लक्ष्मी का स्वरूप है, तो इसलिए सर्वप्रथम जो है स्थान भी उन्हें ही प्राप्त होना चाहिए। तो यदि पुरुष ये वीडियो देख रहे हैं तो उन्हें सबसे पहले ये सारी चीज़ें तब लागू होती हैं जब आप महिला का सम्मान करेंगे, तब वो आपके लिए ये सारे जो कार्य होते हैं जो हमारे शास्त्र में बताए गए हैं कि एक महिला के हाथों में बहुत सारी शक्तियाँ होती हैं, यदि यह वो सच्चे मन से अपने घर के लिए ये सारे कार्य करती हैं तो निश्चित रूप से घर में बरकत संभव है। सबसे पहले काम तो ये है कि देखिए पुरुष चाहे जब जगे, वो आप उनके ऊपर निर्भर करता है, यानी कि वो लेट से काम करते हैं, क्या करते हैं। वैसे ये चीज़ तो सबको ही ध्यान देना चाहिए कि ब्रह्म मुहूर्त में जग जाए। जगने के बाद जो सबसे पहला काम है वो आप अपने घर की साफ़ सफाई कर लें जितनी हो सके। मैं पूरे साफ़ सफाई की बात नहीं करती हूँ, कोई आप पोछा वगैरह लगा लें, डस्टिंग कर लें, जितनी आप कर सकें, यानी कि झाड़ू और कूड़ा बाहर ज़रूर करें।
अब एक चीज़ आपको बता दूँ कि आपको बिना स्नान किए भोजन ग्रहण नहीं करना है। बहुत सारे लोगों को ये समस्या होगी कि उनको दवाई वगैरह लेना हो तो उनकी बात मैं नहीं कर रही हूँ, लेकिन आप इस बात को ध्यान रखिए कि जब आप बिना नहाए भोजन ग्रहण कर लेती हैं, यानी अनाज खा लेती हैं, तो ये बहुत बड़ा दोष होता है। एक चीज़ बता दूं मैं कि शास्त्र कहता है कि जब आप अपने घर में भगवान को भोजन नहीं कराएं और जिस भगवान ने आपको जीवन दिया है आपके लिए, यानी कि वो 24 घंटे कहें तो हम कभी भी बैठ करके प्रार्थना करने लगते हैं और भगवान से ये उम्मीद करते हैं कि वो सुनते हैं, तो क्या आप दो मिनट पाँच मिनट का समय भी अपने प्रभु के लिए नहीं निकाल सकते? तो ऐसा नहीं करना चाहिए। आप देखिए, बिना स्नान के आप चाय पी लिए, पानी पी लीजिए, वो बात अलग है, लेकिन आप अनाज ग्रहण यानी कि खाना खाने से पहले आपको भगवान को स्नान करा करके उन्हें भी भोग लगाना बहुत ज़रूरी है। ये काम करने में बहुत ज़्यादा समय यदि आपका लगेगा तो पाँच मिनट का समय लगेगा, लेकिन पाँच मिनट का समय आपके जीवन को पूर्णतया बदल देगा। अब दूसरी चीज़ आपको पता, दूसरी नहीं, इसी का नहीं करने का जो दुष्परिणाम है वो मैं बताती हूँ। यदि आपने इस प्रकार का काम कर दिया तो आपके ऊपर माना जाता है कि ग्रहों के साथ साथ भगवान की और आपके पितरों की भी कृपा बरसती है। यदि आप ही आलसी हो गई और इस प्रकार के कार्य नहीं, यानी कि आपके घर में भगवान में, मंदिर में भगवान तो है, लेकिन आपने स्वयं भोजन कर लिया और अपने भगवान को वहाँ बैठे बैठे सिर्फ आप बस भगवान का स्वरूप है और आप उनके लिए कुछ नहीं कर रही, तो ये बहुत गलत बात है। एक बार आप सोच करके देखिए कि आपने भोजन किया और आपके मंदिर में बैठे हुए भगवान को आपने ना स्नान कराया, ना जल ग्रहण कराया, ऐसे करते करते आपके मंदिर का सत्य जो है वो समाप्त हो जाएगा, क्योंकि उसमें भगवान रहेंगे ही नहीं। भगवान को सेवा और पूजा की आवश्यकता होती है और ऐसा आप करेंगी और पूरे परिवार पे समस्याएं आएंगी। देखिए, बच्चे तो बच्चे हैं, धीरे धीरे समझते समझते और माँ के संस्कार उन्हें डालते रहे, यानी कि हम ही संस्कार डालेंगे तो करते करते वो इन चीज़ों को समझेंगे। लेकिन हमारी जिम्मेदारी है कि जब हम करेंगे तो बहुत सारे बच्चे तो देख करके सीख ही जाते हैं, तो ऐसा हमें ज़रूर करना चाहिए। अब अगली चीज़ बता दूं आपको कि अपने घर में, अपने घर में शाम का दीपक ज़रूर जलाएं। आप, आपके घर में बहुत सारी लाइटें होंगी, बहुत सारा जो उजाला होगा, लेकिन एक चीज़ बता दूं कि सारे उजाले अलग हैं, लेकिन एक दीपक आपको घर में जलाना चाहिए। अब आप सोच रहे होंगे मैं किस दीपक की बात कर रही हूँ। वो दीपक आपके घर के मंदिर में होगा, तुलसी के पास होगा और आपके घर के मुख्य दरवाजे पे होगा। तो ये दीपक आपको ज़रूर जलाना चाहिए। आपने भले ही मंदिर में बहुत सारी इलेक्ट्रिक लाइटें लगा रखी हैं, लेकिन आपको घर के मंदिर में दीपक से, यानी कि जो तेल में बाती लगा करके दीपक बनाया जाता है, उस दीपक को जलाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि वास्तविक माँ लक्ष्मी का स्वरूप हम इसी दीपक को मानते हैं। लाइट के लिए आप भले ही उजाला के लिए कुछ भी लगा सकते हैं, और दूसरी चीज़ बता दूँ कि दीपक जलाने का सही तरीका यह है कि आप अपने घर के मंदिर में एक दीपक जला दें और जैसे मैंने तीन दीपक बताया तो आप घर के मुख्य दरवाजे का दीपक सर्वप्रथम भगवान को दिखाएँ, उसके बाद अपने घर के कोने कोने में, रसोई में ले जाएँ, बेडरूम में ले जाएँ, हर जगह दीपक घुमाना बहुत ज़रूरी है। यदि आप अपने घर में अलमारी में या जहाँ भी पैसा रखते हैं वहाँ भी दिखाना आपको बहुत ज़रूरी है। यदि आप कोई कार्य करते हैं, कोई काम करते हैं जिस पे कि जिससे कि आपका धन आने का मार्ग वही स्रोत है वही, तो उसको भी माँ लक्ष्मी का दीपक शाम को दिखाएं। बच्चों की जो अलमारी है, किताब कापी, वहाँ भी इनको दिखाएं, क्योंकि सब जगह जो है आपके घर में बरकत चाहिए तो दीपक शाम को आपको घुमा घुमा के सारे तरफ दिखाना चाहिए। अब बारी आती है घर के मुख्य दरवाजे पे, सब तरफ दिखा करके मुख्य दरवाजे पे आएंगे, वहाँ पे दिखाएंगे। यदि आप कोई चाहे तो मंत्र बोल सकते हैं, ओम महालक्ष्मी च विद्महे विष्णु पत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। ये माँ लक्ष्मी का बहुत ज़्यादा पावरफुल मंत्र कहें तो ये बहुत ज़्यादा शक्तिशाली मंत्र है और इस मंत्र को बोलते हुए आप दीपक जलाते हैं तो साक्षात माँ लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होती हैं। अब दीपक को आप घर के मुख्य दरवाजे पर रख दें, पैर छू लें और आप अपने कार्य में लग जाएं। मुझे नहीं लगता है कि ये समय बहुत ज़्यादा आपका लेगा। ये काम हर किसी को करना चाहिए। यदि आप अशुद्धि की स्थिति में हैं तो घर में बच्चों से, पति से, जो भी बड़ा हो या छोटा हो, जिससे भी आप करा सके, ये दीपक तीन जगह पे जरूर जलवाएं, ये बहुत ज़रूरी है। अगली चीज़ है, मैं बताने जा रही हूँ आपको कि सप्ताह में कम से कम आप किसी भी देवता को मानते हो, कोई भी आपके इष्ट देव हो, लेकिन एक दिन मंदिर ज़रूर जाएं। मंदिर जाएं, वहाँ पे आप अपना प्रसाद जो है कुछ लोगों में वितरित करें, इससे घर में बहुत सारी खुशहाली आती है। देखिए आज की बात मैं बता दूं तो आज लोग धन भले ही बहुत ज़्यादा कमा लें, लेकिन उनके मन में शांति नहीं है, खुशहाली नहीं। कारण भी समझिए आप, पहले जो है लोग एक की कमाई होती थी और लोग उसमें संतुष्ट थे, प्रसन्नचित्त थे, क्योंकि उनके कर्म पूजा पाठ कम थे। पूजा पाठ आज जितना हो रहा है उतना पहले नहीं होता था, ध्यान दीजिए। लेकिन आजकल लोग पूजा पाठ तो कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में वो पीछे हैं। जैसे कि हम घर में ही पूजा कर लेते हैं, बाहर निकलना नहीं चाहते। तो कम से कम सप्ताह में आप जिस भी देवता को माने एक दिन मंदिर ज़रूर जाएं। ऐसा करना आपके पितृ दोष को शांत करता है, आपके ग्रहों को ठीक करता है और जीवन में अचानक, ध्यान दीजिए, अचानक आने वाली परेशानियों से भी आपको बचाता है। आपका सप्ताह में एक दिन मंदिर जाने का लिया गया निर्णय। अब ये मंदिर आप किसी भी जिस देवता को मानते हैं, श्री राम जी, हनुमान जी और चाहे तो विष्णु जी, शिव जी, जिस देवता को आप मानते हैं, माँ दुर्गा, एक दिन आप सप्ताह में नियम बना लें और वहाँ ज़रूर जाएं। अब दूसरी चीज़ आपको बता दूं, अगली चीज़ की देखिए, प्रायः हमारे मन में एक चीज़ आती है दान को लेकर के। जैसे ही कोई कहता है दान करना चाहिए, हमारे मन में एक बात आ जाती है, दान का मतलब हमारा बहुत सारा पैसा रुपया किसी को दे देना। लेकिन ये बहुत ज़्यादा गलत हमारी मानसिकता है।
दान का मतलब ये नहीं होता है, एक आपको दिखाई देता है कि आप वो चीज़ें दान किसी को कर रही हैं, लेकिन शास्त्र जो कहता है वो मैं बता रही हूँ। दान से आपके बहुत सारी चीज़ें तो सही होती ही हैं, आपकी बहुत सारी मुश्किलें समाप्त होती हैं, लेकिन दान देने का मतलब होता है कि सौ गुना आपकी वो चीज़ें आपको वापस इसी जन्म में मिलेंगी। लेकिन इस बात को भूल करके तत्काल हमारे दिमाग में एक मैसेज जाता है कि दान का मतलब जो है वो हम बहुत सारा अपना पैसा या जो भी चीज़ें दान करते हैं वो हमारे पास से चला गया, लेकिन किसी ना किसी रूप में आपके पास वो सौ गुना होकर के वापस आता है। और शास्त्र भी कहता है कि अपनी कमाई का कुछ हिस्सा हमें ज़रूर दान देना चाहिए। तो आपकी जितनी भी कमाई है, कम है ज़्यादा है, उसके अनुसार आप सप्ताह में कोई दिन बना लें, महीने में कोई दिन बना लें और ये करें, दान ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि दान से धन में वृद्धि होती है। यानी कि जैसे विद्या को बांटने से वृद्धि होती है, वैसे ही दान भी है। उस, उनको भी, दान को भी अपने जीवन में कुछ ना कुछ करते रहने से आपके धन में वृद्धि होती है। तो ये बातें मैंने पहले ही वीडियो शुरू करने में बताया कि ये बातें नहीं, पूरे जीवन का निचोड़ है और हर किसी को करना चाहिए। एक चीज़ और बता दूं कि मैंने महिला को ही जिम्मेदारी क्यों दी, क्योंकि देखिए बच्चे छोटे हैं तो उनमें संस्कार डालना एक महिला, एक माँ की ही जिम्मेदारी है। अधिकांशतः घरों में मैंने देखा है कि पुरुष जो होते हैं इन सारे कार्यों में बहुत ज़्यादा लापरवाह होते हैं। जैसे कि सुबह की पूजा हो गई, कुछ दान करना, तो ये सारे कार्य जो है महिला ही कराती है। और मुझे पूर्ण भरोसा है कि यदि पति की तरफ से स्नेह और प्रेम मिलेगा तो एक महिला इन कार्यों के द्वारा अपने जीवन को बदल करके पति और बच्चों के जीवन को भी बहुत ज़्यादा समृद्धशाली और सुखी कर सकती हैं। पति की जिम्मेदारी है कि वो महिला को अपने समान स्नेह दे, प्रेम दे और उनकी जिम्मेदारी स्वयं पूर्ण करे। तो उम्मीद करती हूँ कि ये छोटी सी जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। मिलती हूँ इसी तरह के वीडियो के साथ। धन्यवाद।